Okay, so hello everyone. So इस सेशन में हम लोग क्या करेंगे, राइट right? इस सेशन में हम लोग जो रिसेंटली जो हमारे पास एग्जाम हुआ था GATE का, that is GATE 2022, तो हम उसके कुछ सॉल्यूशंस को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और स्पेसिफिकली जब मैंने आपको बताया कि मैंने सिर्फ, अ, 2022 की तैयारी के बता रहा था बच्चों, क्योंकि आपको पता है कि जो रिसेंटली जो हमारा एग्जाम हुआ था फिफ्थ फरवरी को हुआ था, लगभग 10 दिन पहले। अब कई बार क्या होता था कि काफ़ी जगह पर, अ, मुझे लगता था कि पहले जैसे ही हमारे पास, अ, क्लास होता है, एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम के एग्जैक्टली बाद काफ़ी जगह पर सॉल्यूशंस आने लग जाते हैं। बट मुझे जनरली ऐसा लगता है कि it's better जब हमारे पास ऑथेंटिक क्वेश्चंस हमारे पास आते हैं, तब जब हम इसके वीडियोस बनाएंगे तो शायद वो सही रहेगा, क्योंकि उस समय पर सॉल्यूशंस भी हमारे बिल्कुल सही होंगे। तो हमेशा कोशिश मैंने हमेशा ये की है स्टार्टिंग से आज तक, इतनी इस फील्ड में काफ़ी टाइम मुझे हो चुका है, लगभग you know seven to eight years मुझे हो चुके हैं इसी फील्ड में, और मैंने हमेशा कोशिश करी है कि जब भी मैं आपको कोई भी सॉल्यूशन दूं तो वो ऑथेंटिक होने चाहिए, बिल्कुल सही होनी चाहिए, उसके कोई गलतियां नहीं होनी चाहिए। तो वो मेरा हमेशा कोशिश है। तो स्टार्टिंग से अंत तक जब भी मेरे पास कोई क्लासेस होती है, जब GATE exam होता है, एग्जाम के एग्जैक्ट टाइम में वहाँ पर वीडियोस नहीं डालता, बट रेदर उसके कुछ दिनों के बाद जब बिल्कुल करेक्ट क्वेश्चंस आपके पास आ चुके हैं तब आपके उसके वीडियोस हम लोग डाल सकते हैं, वो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, राइट। तो इस सेशन में हम लोग क्या करेंगे, इस पूरे सेशन में हम लोग GATE 2022 की जो सॉल्यूशंस है उसको डिस्कस करेंगे। इवन दो अब जो है हमारे जो सॉल्यूशंस है वो हम यहाँ पर डाल रहे हैं, because correct जो उसके जो आंसर्स है वो अब तक नहीं आए हैं। सिर्फ अपनी तरफ से मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर you know कि आपके पास क्या, अ, you know solutions होने चाहिए, वो मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करूँगा। ओके, तो I hope कि ये जो सेशन है आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा and I think let us start. तो हम लोग यहाँ पर स्टार्ट कर सकते हैं। ओके, सो सबसे पहले this is the first question. तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, राइट। तो ये aptitude के ऊपर है, ठीक है। aptitude पे हमारे पास पूछा गया था the dash is too high for it to be considered dash, right. तो यहाँ पर हर जितने भी ऑप्शंस है, यहाँ पर दो वर्ड्स के बाद बोला गया है, पहले एफ ए आई आर और दूसरे होता है हमारा पास F A R E, right. तो जनरली पहले आपको पता होना चाहिए what is the meaning of F A I R, fair का मतलब क्या होता है, और दूसरे एफ ए आर ई, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, पहले हम लोग इसको समझते हैं, राइट। तो जब भी हम फेयर करते हैं तो फेयर इस एफ ए आई आर, इसका मतलब क्या होता है कि it is without, right, it is without any you know any cheating, right, without any cheating और we can say trick, right, तो उसको बोलते हैं F A I R, right, fare. In the same way जब एफ ए आर की बात करते हैं फेयर, तो यानी कि इस केस में हम लोग किसी कॉस्ट के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं, राइट, यानी कि, अ, किसी चीज़ के बारे में कॉस्ट निकालना या फिर उसके ऊपर डालना, राइट, फेयर। जैसे फॉर एग्जांपल आप जा रहे हैं, आप you know, अ, किसी बाइक या बस पे आप जा रहे हैं, बस में जाने के लिए आप क्या करेंगे, पे करेंगे उसके लिए, उसका जो फेयर है, जो बस का, ट्रेन का, प्लेन का, इन सब का जो फेयर है आप उसको पे करते हैं, राइट, उसके लिए हम एफ ए आर ई यूज़ करते हैं। अब इसके अंदर जो पहला ऑप्शन है, right, the dash is too high, right, तो सबसे पहले हम यहाँ पर यूज़ करेंगे fare, right, F A R E, क्योंकि आपका जो फॉर एग्जाम्पल अगर आप प्लेन पर जा रहे हैं तो वो जो है वो काफ़ी you know cost जो है उसका ज़्यादा हो सकता है। और दूसरे it is to be considered you know without any cheating और ट्रिक्स, तो इसके लिए आएगा F A I R. Okay, so that is why the correct answer will be D. D आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। Okay, now the next question here is a function. आपके पास एक फंक्शन गिवन है, ठीक है, और वो किस इंटरवल के बीच में है, राइट, 0 से लेकर 1 तक, फाइन। तो यहाँ पर आपके पास you know, और हमें देखना है कि जो हमारे पास गिवन है इसके अंदर कुछ कर्व के बारे में डिस्कस गया है कि उसका टोटल एरिया कितना यूज होगा, राइट। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले हम एक मैप को हम लोग बनाएंगे, right, this is representing y, okay, in the same way this is representing which is x, fine. अब इस पूरे केस के अंदर हमें कुछ वैल्यूज हमें गिवन है, जैसे y x की कुछ वैल्यूज गिवन है which is 1, 3 and 2, right. इसके लिए मैंने यहाँ पर क्या किया, this is 0, यहाँ से आपके पास बनाया 1, ये रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर 2 और ये रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर 3, okay. In the same way जब हम यहाँ पर इन सब की जो वैल्यूज हमने बताया है, जो x की जो वैल्यू है 0 से लेकर 1/3 तक है, राइट, तो यानी कि जो पॉइंट यहाँ पर दिए हैं तो इन सभी पॉइंट को हमने यूज़ किया है। जैसे पहला जो है वो 1/3 है, जो नेक्स्ट होगा 3/4 होगा और जो नेक्स्ट होगा इसके बाद that is you know 1, ठीक है। तो यानी कि अब अगर हमारे पास इसकी जो वैल्यूज़ है, राइट, अगर जो इसकी वैल्यूज़ हम वन ज़ीरो से लेकर 1/3 की बात करते हैं तो यानी कि हम इस वैल्यू को यहाँ से लेकर यहाँ तक हम इसको यूज़ करते हैं, राइट। फिर नेक्स्ट अगर आपके पास 1/3 से लेकर 3/4 होगा, यानी कि हम इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, this one, right. इसको आप कुछ ऐसे इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, this is something जो आप यहाँ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इन the same way जब आपके पास 1 होगा तो 1 के लिए हमारे पास, राइट, जब 3.4 से लेकर you know 1 के बीच में होगा तो यहाँ पर आपकी वैल्यू जो है वो 1 रहेगी। Okay, so sorry, uh, this is small mistake, तो let me correct this, uh, in a flow, right, so let me correct it. तो ये जो है पहले केस में वो था आपके पास 2 था, तो 2 जो है वो कुछ यहाँ पर होगा, राइट। नेक्स्ट जो है वो आपके पास 3 होगा और नेक्स्ट जो है उसकी वैल्यू होगा यहाँ पर 1, तो वो 1 यहाँ पर आएगा, right. This is these things, ठीक है।
तो अब there what they are asking is which the following is the area under the curve for the interval zero से लेकर वन, राइट। यानी कि हमें कुछ एरिया के बारे में डिस्कस किया है, राइट। सो that means हमारे पास जो एरियाज है, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका एरिया है, अ पार्ट ऑफ दिस ये वाला आपका एरिया है, राइट, और ये वाला एरिया है। तो इन एरिया में आपके पास जो एरिया है वो कितना होगा, ठीक है, तो वो हमें निकालना है। तो I hope ये इजी है, राइट, इतना डिफिकल्ट नहीं है। बस आपको बस ये देखना था कि आप किस तरीके से इस मैप को आप बनाएंगे, या फिर ग्राफ, ग्राफिकल जो आप बोलते हैं, राइट, जो ग्राफ या फिर बोलते हैं मैप, राइट, इसके बेसिस पे हम लोग देखेंगे कि ये करेक्ट क्या होगा, ठीक है। तो अब करना क्या है, you know, पहला तो हमें इस एरिया को हमें लेना है, तो कितना होगा, राइट, वो जीरो से लेकर टू तक होगा, टू मल्टीप्लाइड बाय जीरो से लेकर वन बाई थ्री तक है, यानी कि वन बाई थ्री हमारे पास आएगा, राइट। प्लस अब ये वाला जो एरिया है, ये कंप्लीट जो एरिया हमारे पास होगा यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, इसके अंदर आप चेक करोगे ये जो पूरा एरिया है, राइट, वो कहाँ से कहाँ तक होगा, वन बाई थ्री से लेकर थ्री बाई फोर तक, राइट, यानी कि it is three multiplied by three by four minus one by three, right, क्योंकि हम इन दोनों के बीच की वैल्यू को हमने डिस्कस किया है, okay. In the same way जब हमारे पास थर्ड हमारे पास आता है, right, we are talking about this one, जब हम इसकी बात करेंगे तो वो क्या होगा, उसमें ऐड हम लोग करेंगे तो वो कितना होगा, that is going to be one multiplied by one minus three by four. तो हम इनको ऐड करेंगे, जब आप सबको यहाँ पर ऐड करेंगे, ठीक है, तो इनकी जो वैल्यूज रहेगी, ठीक है, तो it is you know two by three, right, plus जो नेक्स्ट वैल्यू यहाँ पर रहेगी which is you know three multiplied by you know this is two, just, it is three by four, let me clear it, तो मैं इसको थोड़ा सा क्लियरली इसको बना देता हूँ, ठीक है। तो ये जो होगा this is you know three by four minus one by three, okay. In the same way plus if you are taking this value, ठीक है, जो वैल्यू यहाँ पर रहेगी that is you know one minus three by four which is equal to almost one by four, right. तो वन बाई फोर के आसपास होगा। जब इसको पूरा कैलकुलेट करेंगे तो जो इसकी वैल्यू रहेगी that is thirteen divide by six, thirteen divide by six, right. तो that means जो करेक्ट आंसर रहेगा that is going to be C. C जो है वो आपका सही आंसर होगा, राइट। तो I hope इतना आपको समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में मुझसे इसका आंसर्स पूछ सकते हैं, okay. So let us take the third one. तो थर्ड हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, right. They are guessing for R be a root, root of the following expression. तो एक एक्सप्रेशन हमारे पास गिवन है, ठीक है, और उसके अंदर इसकी वैल्यूज गिवन है, राइट, कुछ रूट के अंदर गिवन है। Then asking then the value of the expression, ये एक्सप्रेशन आपके पास गिवन है, इसकी वैल्यू क्या रहेगी, ठीक है, ये हमें गिवन है। तो करना क्या है, सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो पहला आपके पास है which is R plus two, right, multiplied by R plus three, multiplied by r plus four into r plus five, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए अब सबसे पहले इसको हम एक्सपैंड एक्सपैंड करेंगे, राइट, एक्सपैंड करेंगे, यानी कि इन दोनों के बीच में हम एक्सपैंड कर सकते हैं एज वेल एज हम इन दोनों को भी एक्सपैंड कर सकते हैं। तो यानी कि जब एक्सपैंड करेंगे तो इसकी जो एक्सप्रेशन रहेगी which is you know r square plus you know five r plus you can find which is six, correct. In the same way इस साइड पर भी आप इसको एक्सपैंड करेंगे तो एक्सपैंड करने के बाद आएगा आपके पास r square plus nine r plus twenty, ठीक है। अब इसको और एक्सपैंड कर सकते हैं, बट अगेन because हमें इसको सॉल्व करना है इतने अच्छे तरीके से कि आप इसको ना एक्सपेंड, मतलब जिसको हम सॉल्व करना थोड़ा इजी बन जाए हमारे लिए, क्योंकि कुछ वैल्यूज है ना, इसकी वैल्यू हमें ऑलरेडी गिवन है, यहाँ पर गिवन है कि जब भी आपके पास x square plus two x plus six होगा तो हम पता है इसकी वैल्यू क्या होगी यहाँ पर जीरो, राइट। तो that means इसको इस फॉर्म में मैं लेकर जाऊंगा ताकि ये इसकी वैल्यू को हम यहाँ से डायरेक्टली यूज कर लेंगे, राइट। तो ऐसा करने से जो हमारा सॉल्यूशन है उसको, मतलब जो क्वेश्चन को सॉल्व करना थोड़ा सा ईजी बन जाएगा, ठीक है। कैसे कैसे, ठीक है। तो जैसे कि ये जो टर्म है, राइट, इस टर्म में से हम इसको फाइव are की जगह पर हम टू are की तरह यूज करेंगे। मतलब कहने का मतलब क्या है, what do I mean to by this is कि हम इसको कुछ ऐसा कर सकते हैं, this is r square, right, plus two r, right, which is plus six plus you know three r plus you know I think three r, this is जो हम लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं, राइट। मैंने ऐसा क्यों किया, देखो मैंने ऐसा क्यों किया, देखो ये जो है you know five are, तो फाइव are को मैंने टू are यहाँ पर यूज कर लिया और थ्री are ऐसे कर दिया। ऐसे करने से क्या होगा, इनकी कुछ वैल्यूज है, ये जो वैल्यूज है यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी वैल्यूज हमें पहले से पता है, इसकी वैल्यू है वो जीरो होगी, right, this is going to be zero. In the same way जो नेक्स्ट साइड है इस साइड को भी हम सेम तरीके से एक्सटेंड कर सकते हैं, इसको एक्सपैंड कर सकते हैं। तो जब आप इसको एक्सपैंड करेंगे, ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या रहेगी, again you can find this way which is r square plus you know two r plus six, और जो बची हुई वैल्यूज है यानी कि इसमें से हमने this is going to be you know seven r यहाँ से निकालेंगे प्लस इसकी जैसे बाकी जो वैल्यू बचेगी that is going to be fourteen. बस हमने इसको ऐसे किया। अब ऐसा करने से क्या होगा, अगेन ये जो पूरा एरिया है हमें पहले से ही पता है इसकी जो वैल्यू है that is going to be zero, right, इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो यानी कि ये बन जाएगा आपके पास three r and here from this आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे which is seven r plus fourteen, right. I hope इतना आपको समझ आया होगा, इसके अंदर कोई भी आपको गलत, मतलब इसको बिल्कुल सही समझ आया होगा ना, बिल्कुल कि कैसे इसको सॉल्व करना है। अब दोबारा से हम क्या करेंगे, इसको और एक्सपैंड कर सकते हैं, राइट। जब इसको एक्सपैंड करेंगे तो आपके पास क्या आ रहेगा, this is twenty one r square plus और फोर्टीन से आप इसको फिर से इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, राइट। इन दोनों को आप एक्सपैंड कर सकते हैं अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो यहाँ से ये कुछ वैल्यूज निकलेगी, ठीक है। तो What you can do is, मैं इसको थोड़ा और इजी तरीके से सॉल्व कर सकता हूँ। What I can do is, because यहाँ पर भी ना जब मैं 14 करूँगा तो 14 का स्क्वायर कितना होगा, इट इज़ 28। और जब हम दोबारा से इसके अंदर 14 आप ऐड करोगे, राइट, तो आपके पास आई थिंक 42 के आसपास रहता है, क्योंकि जो 42 है ना वो 2 का मल्टीप्लिकेशन है। मतलब कहने मतलब कहने मतलब क्या है कि यहाँ से 42 आर यहाँ पर आएगा, अंडरस्टूड। अब मैं क्या कर सकता हूँ, दोनों में से मैं आर ट्वेंटी वन की ट्वेंटी वन की वैल्यू को हम दोबारा से यूज़ कर सकते हैं। I can find, अगर मैं 21 को अगर मैं इसे बाहर निकालता हूँ तो आपके पास आएगा R square plus two R, ठीक है। अब दोबारा से आप चेक करो, कुछ चीज़ें और ईजी बन जाएगी यहाँ से, राइट, क्योंकि ये जो वैल्यू है वो इस एक्सप्रेशन में से ये वाली वैल्यू हम लोग यूज़ कर सकते हैं, राइट। कहने का मतलब है अगर हम इसको ऐसे निकालेंगे x square plus two x which is equal to minus six, हम उसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो यानी कि इस वैल्यू को, इसकी जो वैल्यू है माइनस सिक्स है, तो मैं directly twenty one multiplied by minus six को हम लोग यूज़ करेंगे तो आपकी जो वैल्यू निकलेगी माइनस वन ट्वेंटी सिक्स। तो माइनस वन ट्वेंटी सिक्स जो है इसकी वैल्यू यहाँ से आ सकती है। सो that is why जो इसका correct answer will be D, ठीक है, वो डी इसका सही आंसर होगा। तो I hope ये आपको समझ आया होगा। अगर, अगर आपको कोई सॉल्यूशन आपको नहीं समझ आएगा, just let me know, I try my best कि आपको दोबारा से एक्सपैंड मतलब अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ। Okay, so now let us take the next one. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये भी बहुत अच्छा है, राइट, क्योंकि इसमें आपको कुछ चीज़ें पता होना चाहिए, क्योंकि they are giving given the following, given below are the four statements. आपके पास चार स्टेटमेंट्स यहाँ पर है, ठीक है, और they are asking some students are inquisitives, right. ये जो वर्ड यहाँ पर दिया गया है ये वर्ड बहुत you know interesting है, क्योंकि अगर आपको ये क्वेश्चन जो है इवन उसके बिना आप भी सॉल्व कर सकते हो विदाउट this उनसे, लेकिन अगर आपका मीनिंग अगर आपको पहले से पता हो तो आपको सॉल्व करना थोड़ा ईजी बन जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब इसके अंदर क्या होता है, ऑल स्टूडेंट्स आर इंक्विजिटिव्स, यानी कि सभी छात्र जो है, है ना, जिज्ञासु है, राइट, यानी कि वो क्यूरियस है, they are curious, right. In the same way some students are curious, right. ये पहला क्या बोला, बोला गया है कि सभी जो स्टूडेंट है क्यूरियस है, है ना, सम स्टूडेंट्स आर क्यूरियस। फिर पूछा गया है no students are curious, right, no, जिसको हिंदी में बोलते हैं नो जिज्ञासु, हम जिज्ञासु भी इसको हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो जब पहले केस में हम लोग बात, बात करेंगे ऑल स्टूडेंट्स आर इंक्विजिटिव, मतलब यानी कि जितने भी बच्चे हैं, अगर मैं बोलता हूँ ये सारे बच्चे हैं और ये सारे जो बच्चे हैं वो जिज्ञासु है, क्यूरियस है या फिर इंक्विजिटिव है, तो हम इसको बोलेंगे, इस पूरे को हम लोग बोलेंगे। अब बोलेंगे जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सभी क्यूरियस है, यानी कि सभी जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर आएंगे, all the students will be here. The same way जब मैं सेकंड केस पे बात करूंगा, यानी कि सम स्टूडेंट्स आर सम, जब सेकंड केस के बात करेंगे यानी कि these are students.
ठीक है, and this is are some are which are curious, right, जो यहाँ पर क्यूरियस है, राइट, ये सेकंड केस यहाँ पर आएगा, ठीक है। कुछ ऐसे हो सकते हैं जो क्यूरियस हैं, कुछ है शायद नहीं हो, क्योंकि वहाँ पर सम स्टूडेंट्स का वर्ड यूज किया गया, some students, right. In the same way जब हम थर्ड की बात करेंगे, थर्ड का मतलब क्या है, नो स्टूडेंट्स आर क्यूरियस, सभी नहीं है, राइट, यानी कि अगर कुछ ये सभी जो है वो स्टूडेंट यहाँ पर आता है, सम स्टूडेंट यहाँ पर आता है, और जो दूसरा कोर्स स्टूडेंट्स है वो क्यूरियस है, वो यहाँ पर आएगा, ठीक है, वो यहाँ पर आएगा, ठीक है। In the same way रखेंगे some students are not inquisitive, right, यानी कि वो एक तरीके से इस तरीके से ही वो डिस्कस करना चाहता है, same similar kind of concept है जो यहाँ पर यूज किया गया है। अब वो पूछा गया है which of the four statements find the two statements that can not be true, जो कौन से जो है यहाँ पर ट्रू नहीं हो सकते, कौन से ट्रू नहीं हो सकते, ट्रू, राइट। उसके बेस पर अगर देखा जाए, पहला ऑप्शन नंबर ए की बात कर रहा हूँ, यानी कि पहला जो वन जो है, राइट, जो वन जो है वन यहाँ पर है, दे टू का है आपके पास, राइट, ये आपका थ्री का है, ठीक है। तो अब चेक कर सकते हो जब वन हो और जो थ्री हो वो दोनों एक साथ नहीं हो सकते, they can not be together, वो दोनों एक साथ नहीं हो सकते। इसी वजह से जो ऑप्शन नंबर ए है वो यहाँ पर सही होगा, because जो वर्ड यूज किया गया it can not be, can not be. So इसी वजह से यहाँ से ए जो है वो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। Okay, in the same way जब मैं बी की बात करूंगा, राइट, अगर मैं टू की, अ, इसकी बात करेंगे हम लोग, right, statement number one and two, तो सिमिलर ऐसा है, शायद वो हो सकता है, ठीक है, क्योंकि कुछ एरिया है जो यहाँ पर दोनों में हो सकता है। जो थर्ड की बात, सी की बात करता हूँ, तो सी का मतलब है कि हम लोग, you know, हमने बताया था कि <coughs> सेकंड और फोर्थ वो ऑलमोस्ट एक जैसा ही है, because they are asking कुछ जो है इंटरेस्ट नहीं है, राइट। तो थर्ड और फोर्थ के बारे में जो एक्सप्रेशन है वो ऑलमोस्ट आपको पता चलेगा कि वो मैच नहीं कर रहा है, और जो फोर्थ है, राइट, तो वो भी आप यहाँ से निकाल सकते हो, राइट। बट अगेन मतलब कहने का मतलब क्या है, इसको सॉल्व करना है, सबसे अच्छा तरीका क्या है, ए जो है, राइट, ए आप पूछा गया which can not be true, कौन सा ट्रू नहीं होगा, ठीक है, तो फोर्थ जो है वो यहाँ पर सही आंसर होगा, ठीक है, तो ए बिल्कुल सही होगा। तो I hope ये आपको समझ आया होगा। अगर कुछ भी डाउट होगा तो please feel free to ask any of this doubts. Okay, okay, let us take the next one. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है, राइट। अब पूछा क्या गया है, पहले वेल पूछा गया है कि पैलिंड्रोम क्या होता है, what do you mean by palindrome, right. Palindromes होता क्या है, तो बहुत सारे वर्ड है जो पैलिंड्रोम्स का आता है। जैसे अगर मैं बोलता हूँ M A D A M, right, madam, तो मैडम जो है वो पैलिंड्रोम है, राइट, क्योंकि पहला और लास्ट ये दोनों सेम होना चाहिए, और जो बीच का है वो अगर वो ऑड है तो यहाँ पर you know यहाँ पर मिक्स सिंगल वर्ड हो सकता है। या फिर अगर मैं कहीं पर बोलता हूँ M A A M, this is ma'am, right, ठीक है, तो मैम जो है यहाँ पर और यहाँ पर, ये जो है ये इवन केस है, this is even case, और ये वाला जो है वो यहाँ पर ऑड केस है, ऑड केस है, राइट। अब वो इस क्वेश्चन में क्या पूछना चाहता है कि यहाँ पर जो पैलिंड्रोम है वो पाँच लेटर वर्ड है, राइट, पाँच, पाँच हो सकता है, राइट। अगर पाँच है that means ये जो है ये ऑड केस होगा, ऑड केस होगा। यानी कि अगर मैं बोलता हूँ, ठीक है, अगर मेरे पास कुछ ऐसा है कि the first place, second place, third place, fourth place as well as sixth place, right. So इसका मतलब ये है कि हम जो पहले वैल्यू होगी और ये वाले, ये दोनों सेम होने चाहिए, this is going to be same, okay. और सेकेंडली जो बीच वाली वैल्यू है, this value, ठीक है, वो सिंगल हो सकता है, ठीक है, कुछ भी एक सिंगल भी हो सकता है, या फिर अगर होंगे तो फिर ये दोनों तीनों इक्वल होने चाहिए, है ना। तो बेसिकली ये वाला केस हमारे पास हो सकता है। अब पूछा गया है कि हमारे पास ए डी तो हमें गिवन है, ठीक है, अगर मैं पहले वाले बात करता हूँ, पहला क्या आपके पास डी, राइट, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये भी डी को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये जो है वो जे को रिप्रेजेंट करता है। अब यहाँ से अगर ध्यान दोगे, राइट, अगर इसको क्लियरली आप देखोगे तो जो डी है वो कितने डी हो गए आपके पास, टोटल थ्री हो गए, ठीक है। तो यानी कि ऐसा हो सकता है कि मैं यहाँ पर भी डी डालूँ, यहाँ पर भी डी डालूँ, यहाँ पर भी डी डालूँ, और यहाँ पर मैं जे और ए डालूँ, राइट। अब इन जे जो है वो यहाँ पर पैलिंड्रोम नहीं हो सकता, या फिर अगर डालता हूँ कि पहले डी यहाँ पर डालता हूँ, डी यहाँ डालता हूँ, डी यहाँ पर डालता हूँ, और जो लास्ट में जो वैल्यूज़ है जे और ए, ये दोनों है, पैलिंड्रोम नहीं बनेगा। तो इसलिए पहला जो ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल गलत है, ठीक। I hope you understand this. In the same way जब मैं सेकंड की बात करता हूँ, राइट, तो सेकंड केस में क्या होगा, हमारे पास R A R A D, तो ये यहाँ पर होगा। अब इस पूरे केस में जिस तरह से हमने एग्जाम्पल बताया, this example of madam, तो एक मैडम जो है वो पैलिंड्रोम है, उसी तरीके से यहाँ से भी ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर हम पैलिंड्रोम बना सकते हैं। This is, it is also possible कि यहाँ से पैलिंड्रोम यहाँ से निकाल सकते हैं। अब वो कैसे निकालेंगे, राइट, तो सबसे पहले जो ए की वैल्यू है डी, तो ऑब्वियसली सॉल्यूशन पहले से ही पता है, राइट, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर टोटल फाइव वर्ड्स होने चाहिए, राइट, फाइव लेटर होने चाहिए, सॉरी। तो डी जो है वो यहाँ पर हो सकता है। अब उस केस में क्या हो सकता है, जो फर्स्ट केस है, या तो यहाँ पर आर आर हो सकता है और इधर निकलेगा ए ए, या तो ये वर्ड निकल सकता है, राइट, which is radar, या फिर, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर आपके पास आ रहा है which is A, right, R D R A, तो ये भी जो है एक वर्ड यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि ये भी एक पैलिंड्रोम बन सकता है। This is also a palindrome, right. यानी कि सेकंड ऑप्शन पे हमारे पास दो यहाँ से you know बन सकते हैं, पहले radar, R A D A R, radar यहाँ पर बन सकता है, या फिर ए आर डी आर ए, तो ये दोनों हैं, ये दोनों यहाँ पर पैलिंड्रोम बन सकते हैं। तो I hope इतना आपको समझ आया होगा, इसी वजह से बी जो है वो यहाँ पर सही आंसर होगा। बट एनीवेज अगर हम थर्ड की बात करते हैं, थर्ड में क्या होगा यहाँ पर Z E D A and D, right. तो यहाँ से चेक करोगे अगर दोनों सेम है तो इन दोनों की वजह से, इनकी वजह से हमारा पैलिंड्रोम बन ही नहीं सकता। I hope you understand this. In the same way जो लास्ट है हमारे पास, you know I L Y D A and D, right. अब यहाँ से आप चेक करोगे यहाँ पर भी सारे जो लेटर्स हैं सारे अलग-अलग है, तो यहाँ से भी पैलिंड्रोम नहीं बन सकता, ठीक है। सो that is why इसका जो करेक्ट आंसर है, the correct answer is going to be B. B इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो I hope you understand this. Again let us move to the next one. Okay, so now we will see the sixth one. तो सिक्स्थ वन की बात करते हैं तो हमारे पास एक एक्सप्रेशन है और इस I mean एक पूरे असे टाइप में है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि हमें नो लॉजिकल इन्फ्रेंस हमें बनाना है, ठीक है। अब आपको करना ये है, इस वीडियो को पॉज करो और पॉज करने के बाद जितने भी ऑप्शंस है पूरी उस ऐसे को पढ़ो और समझो कि वो क्या बोला, बोलना चाहता है, ठीक है। तो अगर आप पढ़ोगे राइट तो इसका जो सही आंसर होगा that is going to be B. इसका सही आंसर जो है वो बी रहेगा। तो you understand why, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप समझेंगे ऐसा क्यों। तो यहाँ पर कुछ वर्ड यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो देर आस्किंग पहला option, matrices are useful in organisation with poor work culture, right. तो वो यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ वर्ड पूछा गया है, देखो सम मैट्रिसेस जो इन्हें पूछा गया है, राइट। जो मैट्रिसेस आपके पास है, this matrix are counter projective यहाँ पर पूछा गया है, राइट। तो ऑब्वियसली वो तो मैच ही नहीं होगा, बिल्कुल नहीं ऑप्शन होगा, ठीक है। इन द सेम वे जब आप यही ऑप्शंस को आप चेक करोगे ना तो बी जो है बिल्कुल मैच होगा, ठीक है, क्योंकि matrix are useful in organisation with good work culture, right. क्योंकि यहाँ पर जो वर्ड यहाँ पर पूछा गया ना, ये जो वर्ड है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये पूरा वर्ड यहाँ से यहाँ तक है, उससे साथ साथ ये वाला जो है ये दोनों यहाँ से इंपॉर्टेंट है। आप इस पूरी एक्सप्रेशन को यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरे को समझना है, उन the same way इन दोनों को आपको समझना है। जब इनको समझोगे तो you understand कि जो correct answer will be B, ठीक है। क्योंकि जब आप सी पर जाओगे ना, ठीक है, तो ए तो डायरेक्टली बोला गया है, डायरेक्टली वो, you know ए जो है बिल्कुल ही गलत बोलना चाहता है। और जब मैं सी की बात करूंगा तो यहाँ पर एक वर्ड यूज किया है, यहाँ पर ऑलवेज, ठीक है, because यहाँ पर ऑलवेज को यूज किया है लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, ठीक है।
तो you know तो इससे समझ आएगा ऑलवेज वर्ड की वजह से। और ऐसे ही जब यहाँ पर डी की बात करेंगे, राइट, तो इसको भी आप चेक कर सकते हो, you know इस जो वर्ड को यूज़ किया नेवर, तो नेवर की वजह से ये रॉन्ग रहेगा, ठीक है, कि पहला तो बिल्कुल गलत ही है, राइट, सी और डी दोनों में जो वर्ड बोला गया है पहले ऑलवेज और यहाँ पर गया गया है नेवर, तो इन जगह से सी और डी जो है वो गलत है, जो सही answer will be B, B जो है आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो I hope you understand this, okay. तो अगर मेरे पास टोटल फाइव बॉल्स हैं, राइट, टोटल फाइव बॉल्स हैं, राइट, अब फॉल्स बॉल्स अगर आपके पास फाइव है तो उसमें से आपके पास टोटल थ्री जो है वो ग्रीन है, understood. In the same way जब हमारे पास you know जब हमारे पास ऑरेंज आएगा तो ऑरेंज कितनी है आपके पास, that is going to be two, right. तो प्रोबेबिलिटी कितनी है इनकी, तो प्रोबेबिलिटीज अगर देखूंगा तो इसकी कितनी होगी यहाँ पर, you know two by five total में से, ठीक है, और इन द सेम वे यहाँ से जो प्रोबेबिलिटी है वो आएगी आपके पास टोटल थ्री बाई फाइव, ये इनकी प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। अब, अब बोला कि अगर हमें रैंडमली एक बॉल को हमने सेलेक्ट किया, सिर्फ एक को हमने सेलेक्ट कर लिया, चाहे वो ऑरेंज हो, चाहे वो ऑरेंज हो या फिर ग्रीन हो, कोई भी अगर ले लिया, ठीक है। अगर लेट सपोज पहली बॉल हमने सेलेक्ट किया और जो पहली बॉल है वो ग्रीन है, अगर ग्रीन की बात हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, तो ग्रीन का केस में क्या होगा, ठीक है, अब उसके केस में you know जो ग्रीन है अगर उसको निकालेंगे, ठीक है, तो नंबर ऑफ बॉल्स कितनी बचेगी उस केस में, वो कितनी बचेगी यहाँ पर, right, that is going to be three में से टू बचेगी, और टोटल जो टोटल बॉल्स थी वो बन जाएगी ओनली you know four, five में से सिर्फ फाइव की जगह पर ओनली फोर बन जाएगी, राइट। तो यानी कि that is going to be four by four, okay, understood, ठीक है। इन द सेम वे अब जो यहाँ पर पता चलेगा कि इतनी आपके पास ग्रीन है और जो टोटल आपके पास यहाँ पर उस समय पर कितनी ऑरेंज बचेगी आपके पास, ऑरेंज, तो ऑरेंज कितनी बनेगी वो भी आपके पास टू बाई फोर ही बचेगी, अंडरस्टूड, इतना मिलेगा। इन द सेम वे अगर ऐसा हो सकता है कि अगर मैंने एक ऑरेंज को सिलेक्ट किया था, ऑरेंज को मैंने सिलेक्ट किया था, ठीक है, तो अगेन उस केस में जो number of you know because आपको बताया था इस केस में ना कोई चेंजेस नहीं आएंगे, ऑरेंज में अगर निकलेगी तो वहां से दूसरी ऑरेंज को ही वहां पर आएगा, तो कोई डिफरेंसेस नहीं रहेंगे, ठीक है। तो उस केस में क्या रहेगा, जो ग्रीन है उसकी प्रोबेबिलिटी सेम ही रहेगी और ऑरेंज की भी प्रोबेबिलिटी जो है वो सेम ही रहेगी, कोई चेंजेस नहीं आएंगे, there is no changes, कोई चेंजेस यहाँ पर नहीं आएंगे, ठीक है। तो आई होप you understand, ठीक है। अब वो देर, अब वो क्या पूछना चाहता है, they are asking you know what is the probability of getting a orange ball in the next you know draw, यानी कि पहले, पहले में, पहले केस में तो ये होगा, राइट, पहले केस में अगर आपने ग्रीन होगा तो ये वाले केसेस हो सकते हैं या फिर ये हो सकते हैं, ये आपके फर्स्ट में है, ये आपके पास this is your फर्स्ट बॉल, राइट, ये पहला ड्रॉन है, राइट। और जब मैं सेकंड पे जाऊंगा, अगर मैं सेकंड के बात करूंगा, सेकंड, ठीक है, सेकंड केस में जब मैं बात करूंगा, राइट, यानी कि जब अगर बार हमसे ऑरेंज को पूछा गया तो ऑरेंज में क्या होगा, ठीक है, तो यानी कि यहाँ से ऑरेंज यहाँ पर आएगा, ठीक है, और रो इसकी प्रोबेबिलिटी आप यहाँ निकाल सकते हो, right, in the same way यहाँ की जो प्रोबेबिलिटी है आप इनको निकाल सकते हो, ठीक है, यानी कि पहली प्रोबेबिलिटी तो ये वाली बन गई, ठीक है, और सेकंड इस केस की जो प्रोबेबिलिटी है वो ऑलमोस्ट सेम ही रहेगी, ऑरेंज निकलेगा तो ऑरेंज ही डलेगा, तो वहाँ से भी you know three by four ही यहाँ पर रहेगा, ठीक है। इन द सेम वे अगर यहाँ से सिलेक्ट हुआ करता तो यहाँ से क्या होगा, वो भी ऑलमोस्ट वो सेम यहाँ पर you know डिफरेंसेस ज़्यादा है वो यहाँ पर नहीं रहेगा, ठीक है। तो वहाँ पर भी क्या रहेगा, that is going to be you know two by five, this is you know this is orange, तो ऑरेंज का ही रहेगा। तो अगर प्रोबेबिलिटी देखा जाए, ठीक है, टोटल प्रोबेबिलिटी जो है एक दूसरे को डिपेंडेंट है, ठीक है, तो सॉरी, तो कैसा होगा आपके पास, which is three five multiplied by two by four, ठीक है, अंडरस्टूड, प्लस जो सेकंड वाला केस रहेगा वो कितना रहेगा आप, आपके पास, again this is two by five, so two by five multiplied by two by five, तो ये two by five into two by five यहाँ पर आएगा, ठीक है, ठीक है। तो आप इसको चेक कर सकते हो, two by two by five ये वाला, इन द सेम वे यहाँ से भी, राइट, उसको आप चेक कर सकते हो, वो यहाँ पर ये आएगा, ठीक है। तो अब टोटल प्रोबेबिलिटी जो यहाँ पर निकलेगी that is twenty three divide by fifty, तो ये प्रोबेबिलिटी यहाँ से निकलेगी। सो that is why जब आप इसको चेक करेंगे, so what is the correct answer, the correct answer is going to be D, D जो है वो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो I hope अगर आपको समझ आया होगा, क्योंकि इसको एक्सप्लेन करने के लिए एक मेथड होता है हमारे पास which is called tree method, right, वहां से मैंने इसको समझाया है, इससे मैंने आपको समझाया है, बट अगेन I hope इतना आपको समझ आया होगा। दिस इज यू नो थोड़ा सा ट्रिकी है बट कर सकते हो, ठीक है। चलो let's move the next one. <clears throat> Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पूछा गया है, ठीक है। तो what they are asking is the corner and the mid point of a sides of a triangle, ठीक है। तो आपके पास एक ट्राइंगल है, तो ये जो है मैंने यहाँ पे ट्राइंगल बनाया है, right, this is a triangle, ठीक है। और इस ट्राइंगल में आपके पास you know what you can find is कि यहाँ पर मिड पॉइंट भी होगा, right, these are presenting mid point, तो मिड पॉइंट आपके पास है, ठीक है। अब इस पूरे केस के अंदर, इस पूरे केस के अंदर यू नो, तो व्हाट they are asking is कि हमारे पास जो लेटर्स हैं वो आपके पास P Q R S T U ये आपके पास है, कौन कौन से हैं, P Q R S T as well as U, ये सभी यहाँ पर है।
ठीक है। अब देर आस्किंग कि किस ऑर्डर में है, ऑर्डर जो है वो मेंशन यहाँ पर नहीं है, वो P Q R S T Q इस ऑर्डर में नहीं है, वो यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया। अब पूछना गया है इन स्टेटमेंट्स के बेसिस पे आप बता सकते हो कि क्या यहाँ पर सही होगा, राइट। पहला पूछा गया है the lines joining P and R is parallel to the lines joining Q and R, right. यानी कि अगर आपके पास पी आर है, ठीक है, क्योंकि मैंने बताया था इसके अंदर हम, अ, पैरेलल की बात करें हैं, पैरेलली, ठीक है, तो पैरेलल दो केस में हो सकते हैं, या तो आप यहाँ पर बनाओगे ऐसे, ठीक है, तो ये पैरेलल हो सकता है, ठीक है, या तो इसको पैरेलल बना सकते हो, ठीक है, या फिर आप इसको भी यहाँ पर बना सकते हो कि ये वाला और ये वाला, ये दोनों जो है वो पैरेलल हो सकता था, ठीक है, पैरेलल ऐसे बन सकती है, ठीक है। तो अगर वो इस तरीके से पैरेलल की बात करते हैं तो let me do one thing, मैं इसको एग्जांपल से मैं इसको समझने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो अगर पैरेलल की बात करते हैं तो यानी कि मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि ये तो है, इसको मैंने यूज़ किया, राइट, यहाँ से, ठीक है, ये मैंने इसको एज्यूम किया एज वेल एज मैंने इसको एज्यूम किया इस तरीके से, तो इन दोनों के बीच में ये जो है ये पैरेलल यहाँ से बन सकता है, ये मैं इसको एज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है। तो I hope you understand this, ठीक है। तो you are saying the line joining P and R, ठीक है, पी और आर की बात कर रहा हूँ, मैं एज्यूम कर रहा हूँ this is P and this is representing R, और जो दूसरी है वो क्यू आर है, तो मैं इसको क्यू एज्यूम कर रहा हूँ, राइट, और इसको मैं एस एज्यूम कर रहा हूँ, क्योंकि ऐसा एज्यूम करने से तो ये जो है एक तरीके से पैरेलल जो है वो यहाँ से बन रहा है, ओके। अब वो पैरेलल बन रहा है तो सेकंड स्टेटमेंट को मैं सम-, समझूंगा, P is placed on the opposite, on opposite to the corner T, right, यानी कि पी जो है, राइट, ये जो है ये आपका जो पी है, ठीक है, इसका जो ऑपोजिट कॉर्नर है वहां पर आपके पास टी बनेगा, तो मैंने यहां पर बना दिया T based on this. In the same way next मैं चेक करूंगा S and U can not be placed on the same side. S और यू की बात करता हूं, S and U can not be placed on the same side, ठीक है, यानी कि एस और यू की बात करूंगा तो वो you know same side पर वो नहीं होगा, ठीक है, यानी कि सेम साइड कौन सी होगी यहाँ पर, R as well as T, R और टी, राइट। तो यानी कि या फिर इस, इस कोरियर इसकी बात करेंगे हम लोग, चाहे इसकी हम पैरेलल की बात करेंगे तो वो यहाँ पर सेम नहीं हो सकती, राइट। तो यहाँ पर जो बन सकता है that is going to be U, तो यू यहाँ से बन सकता है। तो इस तरीके का डायग्राम जो है आप यहाँ से बन सकता है। आपको बता सकता है कि ये आपके पास पी होगा, this is क्यू होगा, this is टी होगा, this is एस होगा, this is are होगा और ये यहाँ पर यू होगा। Now they're asking which of the following statement is correct based on the above information. तो कौन सा जो स्टेटमेंट है वो यहाँ से करेक्ट होगा। तो पहला चेक पूछा गया है P can not be placed on the corner. P जो है मेरे केस में पी जो है वो कॉर्नर पर आ रहा है, तो obviously this is wrong. Second, S can not, right, can not पूछा गया है, S can not be placed on the corner.
एस जो है वो यहाँ पर मिड पॉइंट पर है, ठीक है। तो ऑब्वियसली ये ट्रू है क्योंकि यहाँ पर पता चला है कि एस जो है वो मिड पर आ रहा है, वो कॉर्नर नहीं आ रहा, तो दिस इज ट्रू। और अगर मैं सी की बात करता हूँ, सी पूछा गया है U can not be placed at the mid point, है ना, यू जो है वो मिड पॉइंट में नहीं होगा, बट राइट, और पूछा गया है और यस यू जो है हमारे मिड पॉइंट पर आ रहा है, पूछा गया ना U can not be, right, it can not be placed on mid point, but हमारे पास वो आ रहा है, you know mid point पर आ रहा है, तो obviously this is going to be wrong. In the same way जब मैं डी की बात करता हूँ, it is saying R can not be placed at the corner, तो आर जो है, राइट, आर हमारे पास क्या है, I think let me see where is R, right, this is R, R जो है वो कॉर्नर पे है, राइट, बिल्कुल ऑलरेडी कॉर्नर पे है और पूछा गया इट कैन नॉट बी, तो ऑब्वियसली दिस इज रॉन्ग, तो सभी रॉन्ग होगा। सो that is why जो करेक्ट आंसर रहेगा that is going to be B. B जो है वो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर होगा। तो I hope you understand this. इस पूरे डायग्राम को आप इस तरीके से भी देख सकते हो। तो you can see the answer is B, right, because S can not be placed on the corner, ठीक है। तो ये जो है एस जो है वो यहाँ पर मिड पॉइंट पर आ रहा है, ठीक है, वो कॉर्नर पे नहीं है, ठीक है। तो इस तरह का डायग्राम जो है वो यहाँ से बनेगा। I hope you understand this. Now let us see the next one. तो ये जो लास्ट क्वेश्चन है फ्रॉम aptitude, तो aptitude को उसको कवर कर लेते हैं, ठीक है। तो पूछा गया है कि आपके पास एक प्लॉट है और जो प्लॉट है वो, uh, it must be divided into, uh, between four families. तो आपके पास चार फैमिलीज आपके पास है और पूछा गया है कि उनको हमें डिवाइड करना है, लेकिन साथ साथ में पूछा गया है कि you know उनकी शेप कैसी हो, वो कुछ एरिया नहीं, मतलब से कुछ लेना देना नहीं है। आई मीन टू से जो उनका जो एरिया है ना वो ज़रूर नहीं है कि वो इक्वल हो, है ना, वो डिवाइड करना है, राइट। चार plate, four, four you know land के एरिया में, प्लॉट्स में हमें बनाना है, लेकिन उनका एरिया कुछ भी हो सकता है, बट there there कुछ भी हो सकता है यहाँ से। Okay, now they're asking the land are equally spaced poles, right. तो यहाँ पर कुछ पोल्स यहाँ पर दिए गए हैं, ये सभी जो है ये पोल को यहाँ से रिप्रेजेंट किया गया है। और देर आस्किंग कि हमारे पास जो कुछ रोप है, एक तो आपके पास आर वन है, ठीक है, और दूसरा है R two, right, R two यहाँ पर है, ठीक है, और वो ऑलरेडी वहाँ पर है, उसको हम रिमूव नहीं कर सकते। अब वो पूछा गया है what is the least number of additional straight. तो सबसे पहले लीस्ट की पास की गई, आपके पास कुछ भी डायग्राम से बना सकते थे, you can make any way, maybe I can make something like this, मैं ऐसा भी बना सकता था, मैं कुछ ऐसा भी बना सकता, एनीथिंग मैं बना सकता था, बट वो स्पेसिफिकली पूछा गया है यहाँ पर कि आपको देखना है कि वो एडिशनल और जो स्ट्रेट होनी चाहिए, इट शुड बी स्ट्रेट, एकदम स्ट्रेट होनी चाहिए, वर्ड यहाँ पर पूछा गया है। और देर आस्किंग, तो आपके पास you know, अ, कुछ पोर्शन यहाँ पर पूछा गया है कि, अ, कितने मिनिमम वो हो सकता है, राइट। तो उसका सबसे अच्छा तरीका ये है, but you can do is आप इन दोनों को कनेक्ट करो, या फिर ऐसा ऐसा करो, बल्कि ऐसा करने की सबसे बेटर ये है कि अगर मैं इन दोनों को कनेक्ट करता हूँ तो ये दो हिस्सों में टूट गया। द सेम वे जब मैं इसको और इसको करता हूँ, अब देखो यहाँ पर एग्जैक्टली फोर आपके पास बन गए, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल पहला हम इसको कट कर सकते थे, फिर हम इसको कर सकते थे, फिर हम इसको कर सकते थे। तो टोटल आप चेक करोगे तो टोटल आपके पास दिस इज यू नो आपके पास टोटल कितने आपके पास ज़रूरत होगी, राइट। तो कितने स्ट्रेट रोप्स की आपको ज़रूरत होगी, that is going to be three. तो that is why the correct answer is going to be D. D जो है वो आपका सही आंसर आया होगा, राइट। सो आई होप कि आपको समझ आया होगा, ठीक है। तो मैंने जो aptitude के क्वेश्चन जो है हमने सारे कवर किए, अब हम लोग कवर करेंगे टेक्निकल। तो हम टेक्निकल के बारे में यहाँ से डिस्कस करेंगे, ओके। तो स्टार्ट करने से पहले, आई मीन आगे बढ़ने से पहले कुछ चीज़ें हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो इस समय पर मैं अनअकैडमी पर हूँ, राइट। तो अनअकैडमी पर we have two kind of subscription. आप अगर GATE की तैयारी करना चाहते हैं तो GATE की तैयारी करने के लिए दो तरह के सब्सक्रिप्शंस हैं। पहला है प्लस सब्सक्रिप्शन, दूसरा है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। तो प्लस सब्सक्रिप्शन जो है इंडिया के बेस्ट टीचर्स के साथ से है, उन्होंने इसको बनाया गया है, राइट। इंडिया के बेस्ट टीचर्स हैं यहाँ पर। और उसी तरीके से आइकॉनिक में क्या है, जो भी चीज़ें प्लस सब्सक्रिप्शन पे है उसके साथ साथ आइकॉनिक में भी है, लेकिन आइकॉनिक में एक मेंटर जो है वो हमेशा आपके साथ रहेगा। जो मेंटर जो है वन ऑन वन डिस्कशन करेगा विद आपके साथ। अगर आपको कोई भी डाउट होगा, राइट, वो जो मेंटर है आपको सॉल्व करेंगे। उसके साथ साथ अगर आपको स्टडी मटेरियल की रिक्वायरमेंट होगी तो सभी मेंटर आपको सपोर्ट करेंगे। आप कुछ भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं अनअकैडमी पे। पहला है प्लस, दूसरा है आइकॉनिक। दोनों को लेने के लिए just use my coupon code which is Kaushik ten, क्योंकि KAUSHIK10 से आपको जो भी ऑफर आता है, राइट, आप उसको ले सकते हैं। अदरवाइज टेन परसेंट ऑफ तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। कई बार क्या होता है, बहुत सारे ऑफर आते हैं जहाँ से आपको ट्वेंटी परसेंट भी ऑफ मिल जाता है। कई बार आपको you know कुछ एडिशनल टू या थ्री मंथ्स तक का सब्सक्रिप्शन आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है, तो आप कुछ भी ले सकते हैं। और इस समय पर अनअकैडमी की तरफ से सिर्फ कल तक, that is of fifteenth of February, सिर्फ कल तक आपके पास वहाँ से ट्वेंटी परसेंट ऑफ वहाँ पर ले सकते हैं। लेने का सबसे अच्छा तरीका ये है, आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर जाओ या फिर एंड्रॉयड ऐप से जाओ और वहाँ पर जाने के बाद जब आप सब्सक्रिप्शन को बाय करेंगे उस समय पर मेरा जो कूपन कोड है उसको यूज़ करेंगे KAUSHIK10, क्योंकि KAUSHIK10 से आपको डायरेक्टली टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। बट because अगर सिर्फ कल तक अगर आप करेंगे, राइट, आज या फिर कल, सिर्फ इन दो दिनों में अगर आप करोगे तो वहाँ से आपको टेन नहीं बल्कि ट्वेंटी परसेंट ऑफ आपको मिल सकता है, ओके। और अनअकैडमी में बहुत सारे बैचेस आ चुके हैं, जैसे मैं भी इस समय पर अनअकैडमी पढ़ा रहा हूँ। अनअकैडमी पे मैं एल्गोरिथम सब्जेक्ट को कवर कर रहा हूँ। मेरा जो सब्जेक्ट है, जो, जो क्लासेस है वो almost you know ten thirty A M पर होती है। तो वहाँ पर बहुत सारे बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। जैसे पहला बैच स्टार्ट हुआ है which is you know ये है, राइट। ये उन बच्चों के लिए है जो कि ड्रॉपर्स हैं और 2023 की तैयारी कर रहे हैं, ओके। और यहाँ पर ये जो टाइमिंग अगर आपको कॉल करना है, अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो can call on this number और यहाँ से भी आप इसको ले सकते हैं, ओके। और इसकी जो जो टाइमिंग रहेगी तो टाइमिंग रहेगी at one thirty P M, right. आप इसको चेक कर सकते हैं टेन वन थर्टी पी एम। और इसको लेने के लिए just use a coupon code which is Kaushik ten, K A U S H I K Kaushik ten, क्योंकि यहाँ से आपको टेन या ट्वेंटी परसेंट ऑफ भी आपको मिल सकता है। और सेकंड जो बैच यहाँ पर हुआ था this is ascent batch. तो असेंट बैच उन बच्चों के लिए है जो GATE 2023 की तैयारी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, ओके। और ये जो आपके पास you know ascent batch है, राइट, वो आपके पास एफ बैच है और जो टाइमिंग है हमारी वो you know seven thirty A M, you know seven thirty A M पर क्लास हमारी स्टार्ट होती है। और इसको लेने के लिए right just use my coupon code Kaushik ten. तो यहाँ पर कूपन कोड है, यहाँ पर K A U S H I K Kaushik ten को आप यूज़ कर सकते हो, या फिर आप इस नंबर से कॉल करके सारी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हो। यस, नेक्स्ट जो है हमारे पास which is you know evolve batch. तो इवॉल्व बैच है, this is for batch for 2023 के बच्चों के लिए है, राइट। तो इनकी जो क्लासेस है अगेन सेवन थर्टी ए एम पर होगा और ये ई बैच है, इसको लेने के लिए भी just use a coupon code Kaushik ten, K A U S H I K Kaushik ten. तो यहाँ से आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। अगर आप इस ऑफर को भी यूज़ करेंगे तो यहाँ से ट्वेंटी परसेंट भी ऑफ मिलेगा, because कल तक आपको ट्वेंटी परसेंट आपको ऑफ मिल सकता है। तो just use, you can call on this number, okay. और अनअकैडमी पे हर संडे को एक एग्ज़ाम होता है और ये जो एग्ज़ाम होता है वो you know sixty minutes का एग्ज़ाम होता है, यानी कि एक घंटे का एग्ज़ाम होता है। और इस बार जो कॉम्बैट हो रहा है वो you know twenty of February में हो रहा है और जो टाइमिंग रहेगी that is going to be eleven A M. तो बेसिकली जब हमारा कॉम्बैट होता है तो ना कॉम्बैट में एक एग्ज़ाम होता है जहाँ से आपको बहुत सारे रिवॉर्ड्स मिल सकते हैं। जो स्कॉलरशिप है ऑलमोस्ट you know four crore तक की आपको स्कॉलरशिप यहाँ से मिल सकती है, राइट। अगर वहाँ पे अगर आप इस बार कॉम्बैट में आप जाएंगे तो अगर आप you know first या थर्ड रैंक तक अगर आप आएंगे तो वहाँ पर हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप आपको मिल सकती है। अगर आप थर्ड और फोर्थ रैंक अगर आप जाते हैं तो वहाँ सेवेंटी फाइव परसेंट आपको ऑफ मिल सकता है। अगर आप रैंक इलेवन और फिफ्टी की बात करेंगे तो यहाँ से फिफ्टी परसेंट ऑफ आपको मिल सकता है। तो अनअकैडमी पे इस कॉम्बैट को आप ज़रूर दें कि यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा ऑफर्स आपको मिल सकते हैं, राइट। और एज you can see बहुत सारे बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, राइट, जिसे रेजिस्टेंस, राइट, इवॉल्व बैच, बहुत सारे बैचेस यहाँ से ले सकते हैं। इसको लेने के लिए just use a coupon code Kaushik ten, तो KAUSHIK10 से आपको टेन परसेंट ऑफ या फिर ट्वेंटी परसेंट ऑफ भी आपको मिल सकता है।
Right. So I hope you like the session, session आपको अच्छी लगी होगी। अब हम लोग डिस्कस करेंगे, the next session will be regarding you know जो हम सेशन रहेगी हमारी वो अब जो कवर करेंगे वो हम टेक्निकल के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि सेशन आपको अच्छी लगी होगी। अब हम जल्दी मिलते हैं और वहाँ पर इसको कवर करते हैं। Okay, and if you session आपको अच्छी लगी होगी please thumbs up, thumbs up करें, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Okay, and let us start. Okay.